Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bihar Police Constable Recruitment 2023 का। आपने फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं। फॉर्म अप्लाई करने के बाद आपको पता चल रहा है कि आपका जो फॉर्म होता है वो मिस्टेक हो गया है। मिस्टेक फॉर्म को आपको कैसे करेक्शन करना है, कैसे एडिट करना है, कैसे संशोधन करना है, आज के वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अगर हमारा ये अपडेट या हमारा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करेंगे, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे आपको मिल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूँ तो एक सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब कर ही दें। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को लेट ना करते हुए। सबसे पहले हम इसका जो गाइडलाइन दिया गया है कि आपको फॉर्म को कैसे करेक्शन करना है, वो गाइडलाइन यहाँ पे हम रीड कर लेते हैं। इसके बाद हम उन्हीं स्टेप को फॉलो करके फॉर्म को करेक्शन करेंगे। सबसे पहले मैंने इसका जो गाइडलाइन होता है मैं यहाँ पे मैंने डाउनलोड कर रखा है। अगर आपको इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन होता है डाउनलोड करना है तो आपको क्या करना है, इसका ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक होता है आपको प्रोवाइड करा दिया गया है हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ऊपर के स्क्रॉल करेंगे तो आपका इसका जो भी यहाँ पे नोटिफिकेशन होता है यहाँ से आप डाउनलोड कर पाएंगे। मैंने यहाँ पे पहले से डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ पे सिंपली मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ नोटिफिकेशन को। तो जैसे यहाँ पे इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पे ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो ऑनलाइन जो आवेदन करने का जो लास्ट डेट है आपका यहाँ पे बीस सात दो हज़ार तेईस तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। इसी डेट में आपको क्या करना है, फॉर्म को करेक्शन करना है। इसके बाद आपका जो फॉर्म होता है अलग से करेक्शन विंडो खुल के नहीं आएगा, इसीलिए आप इस भ्रम में ना रहें कि अलग से जो करेक्शन विंडो खुल के आएगा, ऐसे कुछ भी नहीं होगा। आपको इसी बीच में फॉर्म को करेक्शन करना है। अब नोटिफिकेशन में यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है आपको क्या करना है, यहाँ पे तेरह नंबर वाला जो पेज होता है इसमें आ जाना है। तो ऊपर की ओर स्क्रॉल करते जाना है, करते जाना है। इसके बाद यहाँ पे आ जाएंगे तेरह नंबर का जो पेज होता है इसमें दिया गया है कि आपका फॉर्म होता है वो आपका त्रुटि कैसे सुधार होगा। तो यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा पहले आपको। यहाँ पे दिया क्या गया है, यहाँ पे आपको फॉर्म कैसे करेक्शन होगा वो आपको यहाँ पे बताया गया है। गलती या त्रुटिपूर्ण आवेदन पत्र को रद्द कर नया आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया, मतलब कि आपको क्या करना है, आपका जो आवेदन होता है उसको पहले रद्द करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, नया आवेदन यहाँ पे भरना, मतलब भरना है या आवेदन करना है। अब देखिए आपको यहाँ पे कैसे यहाँ पे आवेदन को त्रुटिपूर्ण आवेदन को रद्द करना है, यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन या इसका नोटिफिकेशन दिया गया है। सबसे पहले इसको रीड करना है। यदि आपको आपको मतलब लगता है कि आपका जो आवेदन पत्र होता है गलती या त्रुटि विवरण के साथ अंतिम मतलब अंतिम रूप से यहाँ पे सबमिट हो चुका है, गलती या आपका त्रुटिपूर्ण मतलब आवेदन होता है, जैसे नाम हो गया, पिताजी का नाम हो गया, माताजी का नाम हो गया, जो भी जानकारी होता है वो आपका यहाँ पे त्रुटिपूर्ण गलत यहाँ पे क्या हो गया, सबमिट हो गया है। आपको बाद में पता चल रहा है, मतलब आवेदन में आपको सुधार करने की आवश्यकता है। आवेदन में आपको सुधार करने की आवश्यकता है तो क्या करना है, आवेदन को रद्दीकरण मतलब कि आपको कैंसिल कर देना है, कैंसिल कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, कैंसिल कर या रद्द कर देना है आवेदन को। इसके बाद आपको क्या यहाँ पे दिया गया है, आपका जो आवेदन होता है, परंतु यहाँ पे आपको बोला गया है, परंतु अगर आप यहाँ पे आवेदन को रद्द करते हैं तो आपका जो यहाँ पे भुगतान होता है, जो आपने पहला यहाँ पे कर चुके हैं, पहले भुगतान कर चुके हैं, ये आपका यहाँ पे वापस नहीं किया जाएगा, मतलब रिटर्न नहीं किया जाएगा। जो भी आपका फ़ीस होता है, जो आपने भुगतान किया है, जो आवेदन पत्र का यहाँ पे जो फॉर्म अप्लाई करते वक्त आपने भुगतान कर चुके हैं, उस भुगतान या उस शुल्क को रिटर्न नहीं किया जाएगा। आप यहाँ पे नया फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपको क्या करना होगा, फिर से यहाँ पे फ़ीस को पेमेंट करना होगा और फिर से यहाँ पे आपको फिर से मतलब फ़ीस को पेमेंट करके फॉर्म को अप्लाई करना होगा। तो इस प्रकार यहाँ पे क्या करना है, आवेदन या त्रुटि का जो होता है यहाँ पे करेक्शन या एडिट करने का जो यही एक तरीका है। इसके अलावा आप करेक्शन इसका विंडो ओपन होगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया गया है कि आपको ऐसे ही यहाँ पे त्रुटि को सुधार करना है। तो आपको क्या करना है, आवेदन को कैंसिल कर देना है। इसके बाद आपको न्यू आवेदन यहाँ पे भरना है। अब देखिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स हमने इसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन होता है वो हमने चेक कर लिया है कि फॉर्म को कैसे करेक्शन करना है। अब यहाँ पे आपको प्रैक्टिकली यहाँ पे मैं बता देता हूँ फॉर्म को कैसे करेक्शन करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे स्टेप टू में आ जाना है, फिल एप्लीकेशन फॉर्म। इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। फिल एप्लीकेशन फॉर्म में यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे कुछ देर वेट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया होगा तो आपका रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पे फिल करना है। आपको जो भी यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ होता है, सबसे पहले यहाँ पे डेट आपको सेलेक्ट करना है, मंथ आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ईयर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो कैप्चा कोड होता है इसमें फिल कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन या यहाँ पे सबमिट कर देना है। यहाँ पे जैसे यहाँ पे सबमिट करेंगे तो आप इसका जो डैशबोर्ड होता है इसमें आप यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, आप जैसे इसका जो डैशबोर्ड होता है इसमें यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कैंसिल रजिस्ट्रेशन फॉर्म। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे कैंसिल रजिस्ट्रेशन वाला जो फॉर्म वाला जो लिंक होता है इसमें आपको क्या करना है, क्लिक करना है। और आपको अगर लग रहा है मतलब आपने फॉर्म अप्लाई नहीं किया है, मतलब कि आपने रजिस्ट्रेशन जानकारी अगर आपका मिस्टेक हो गया है, आपने यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई नहीं किया है, आपका जो फॉर्म होता है वो अप्लाई नहीं किया है, आपने रजिस्ट्रेशन जानकारी मिस्टेक कर दिया है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कैंसिल रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आपको क्लिक कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपने कंप्लीट कर दिया है, अपना फॉर्म होता है वो कंप्लीट कर दिया है, आपने फॉर्म को भी फिल कर दिया है, पूरा जानकारी यहाँ पे आपने फिल कर दिया है। इसके बाद आपका मिस्टेक हो गया है तो भी आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कैंसिल एप्लीकेशन फॉर्म, कैंसिल कर देना है आपका फॉर्म को। इसके बाद आपको नए सिरे से फॉर्म को अप्लाई करना है और मिस्टेक नहीं करना है, क्योंकि बार बार अगर आप मिस्टेक करते हैं तो आपको बार बार यहाँ पे कैंसिल करना होगा और फिर से आपको फीस यहाँ पे पेमेंट करना होगा। आपका जो फीस होता है वो आपका रिफंड नहीं किया जाता है, रिटर्न नहीं किया जाता है, इसीलिए आपको वेरी केयरफुली यहाँ पे आपको फॉर्म को अप्लाई करना। अब देखिए, आप जैसे यहाँ पे अपना फॉर्म होता है वो कैंसिल कर देते हैं, आपको यहाँ पे फिर से रजिस्ट्रेशन कैसे करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। स्टेप वन रजिस्ट्रेशन में आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन पेज होता है यहाँ पे खुल के आ जाएगा। आप मिस्टेक नहीं करेंगे, आपको यहाँ पे पूरा जो भी जानकारी होता है वो मैट्रिकुलेशन के मार्कशीट के अकॉर्डिंग यहाँ पे फिल करना है। घोषणा में डिक्लेयर करना है, proceed and register and payment वाला जो ऑप्शन होता है इसमें आपको क्या करना है, क्लिक कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो रजिस्ट्रेशन पेज होता है यहाँ पे खुल के आ जाएगा। सबसे पहले आपको वो नाम फिलअप करना है जो आपका मैट्रिकुलेशन में है, वो नाम आपको यहाँ पे फिलअप करना है कैंडिडेट का।
सबसे पहले यहाँ पे नाम आपको फिलअप करना है, मिडिल नाम आपका है, जैसे कुमार है तो आप कुमार फिलअप करेंगे। इसके बाद आपका जो भी लास्ट नाम होगा वो फिल करेंगे। आपका नेशनलिटी इंडिया कर लेना है, मोबाइल नंबर फिल करना है, आपका ईमेल यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप बिहार के निवासी हैं तो आप यहाँ पे येस करेंगे और आपका जो भी रिजर्वेशन जो कैटेगरी होता है वो कैटेगरी आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। S T S C, E W S, O B C जो भी कैटेगरी होगा वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद जेंडर चूज़ करना है, डेट ऑफ बर्थ, इसके बाद होम गार्ड, आप बिहार में है तो आप यहाँ पे येस नो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे फिर से आपको प्रोसीड करना है, पेमेंट करना है। इसके बाद आपको फिर से यहाँ पे फॉर्म फिल करना है। तो इस प्रकार यहाँ पे जानकारी है है। I hope आपको जानकारी पसंद आया हो, वीडियो पसंद आया हो। जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। किसी भी प्रकार का क्वेरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर कर लें। और किसी भी प्रकार का क्वेरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि मैं उसका रीड करता हूँ और उसका रिप्लाईज भी देता हूँ। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो thanks you बोल देना यार।